नमस्कार दोस्तों, मैं गौरव एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपके अपने हेल्पिंग गौरव यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, एक बार फिर से मैं आप सभी के लिए जितने भी बेल्ट्रॉन डीओ के पास आउट कैंडिडेट हैं जो पटना चलो अभियान में जो है शामिल होना चाहते हैं, उनसे संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट बात करने वाला हूं। करीबन मैं आठ से नौ प्रश्न यहाँ पे जो है लिखा हुआ हूँ और दोस्तों उनसे संबंधित मैं आप लोग से बात करने वाला हूँ। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जो वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट किए थे, तो उनका भी मैं प्रश्न ले लिया हूँ और साथ ही साथ दोस्तों मैं कुछ आप लोग को सुझाव भी देने वाला हूँ इस वीडियो के माध्यम से। तो दोस्तों वीडियो पर आप लोग पूरा बने रहिएगा और दोस्तों साथ ही साथ इस वीडियो को आप शेयर भी कर दीजिएगा क्योंकि काफ़ी कम समय बचा है, ताकि सभी लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों हम लोग अपने टॉपिक पर बात करते हैं। उससे पहले दोस्तों मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर विजिट किए हैं तो अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो दोस्तों पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट बात मैं करने वाला हूँ वो मैं आप लोग को सुझाव देने वाला हूँ। ये सुझाव क्या है? तो ये सुझाव उन लोगों के लिए है जो पटना में सबसे आगे बढ़कर फ्रंट पे काम करेंगे, आप बोल सकते हैं जो सबको लीड करेंगे, उनके लिए सबसे पहला सुझाव मेरा ये रहेगा कि जो लीड करेंगे उन्हें कुछ ज़्यादा ही जो है गंभीर होने की ज़रूरत है। ठीक है, जो लीड करेंगे उन्हें कुछ ज़्यादा ही गंभीर होने की ज़रूरत है, क्योंकि मैं समझता हूँ कि आपके जो है सर पर बोल सकते हैं कि थोड़ा सा वजन रहेगा, आपको सबको लेकर चलना है, तो ऐसे में आप जो है गुस्सा मत हो जाइएगा, क्रोध आपके अंदर नहीं आना चाहिए। ठीक है, ऐसा नहीं है कि कोई कुछ गलत कर रहा है तो आप उससे जो है तुरंत ही जो है गलत शब्दों में बात करने लग जाइएगा। आपको सबसे पहले एक बार, दो बार, तीन बार रिक्वेस्ट करना है कि आप गलत मत कीजिए, उनको सबको लेकर चलना है। तो सबसे अधिक जो है गंभीर उन्हीं को होने की ज़रूरत है। ठीक है, क्यों? क्योंकि मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि आप बहुत बार देखोगे कोई मेला लगता है या फिर आप बोल सकते हैं ऑर्केस्ट्रा वगैरह होता है, तो उसमें जो कार्यकर्ता होते हैं, कुछ ऐसे कार्यकर्ता होते हैं जो लाठी लेकर घूमते रहते हैं, मुरेठा बांधकर लाठी लेकर घूमते रहते हैं और बेवजह भी किसी पे लाठी छोड़ देते हैं, या फिर बेवजह भी किसी को थोड़ा सा कोई खड़ा हुआ तो उसको जो है गलत तरीके से बैठने के लिए बोले और इसमें जो है विवाद हो जाता है। तो कार्यकर्ता को भी समझना है कि गलत शब्द का उपयोग ना हो। अगर कोई गलत करने का कोशिश कर रहा है तो तुरंत में ऐसा नहीं है कि उनको जो है मतलब गलत तरीके से ट्रीट कीजिएगा, उनको बहुत ही जो है आराम से रिक्वेस्ट की भावना से उनको भी जो है समझाने की कोशिश करना है। ठीक है, उदाहरण के तौर पर आप ले सकते हैं कि जब आप घर में कोई फंक्शन करते हैं, कोई भोज करते हैं, कोई पार्टी रखते हैं, तो बहुत सारे लोग ऐसे आते हैं जो खाते हैं बहुत अच्छे से, लेकिन जाते समय बोल के आते हैं कि दो दाल में तो पानी था, ठीक है, दाल उतना अच्छा नहीं था। तो आप सुन भी लेते हैं अपने कान से, तो आप वहाँ पे क्या करते हैं, कुछ नहीं बोलते हैं, चुप रहना ही अपना भलाई समझते हैं कि हाँ चलो ऐसा बहुत सारे लोग आते रहते हैं। ठीक, आपको उसी तरह भी उस तरह वहाँ पे भी करना है। अगर कुछ जो है कुछ अगर गलत लोग बोल भी रहे हैं तो पहले इग्नोर करने की कोशिश कीजिए। अगर उनका आवाज़ वो उठाने की कोशिश कर रहे हैं तो उनको रिक्वेस्ट करके जो है उनकी आवाज़ को नीचे करने की कोशिश कीजिए। उस पर भी नहीं होता है तब आप, आप खुद मत बोलिए, क्योंकि आप उसको लीड कर रहे हैं। आपसे बहुत सारे लोग जो है प्रभावित हो सकते हैं, आपसे बहुत सारे लोग जो है सीखेंगे भी और गलत करने की तरफ भी प्रेरित होंगे। तो आपको कुछ नहीं बोलना, आपको दो तीन स्टूडेंट को जो इशारा कर देना है, वो जो है मैटर सुलझा लेंगे।
आपको ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, लेकिन आपको हमेशा जो है गंभीर रहना है और आपको हमेशा जो है रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट की भावना से आगे बढ़ना है। हर किसी को रिक्वेस्ट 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 यही करना है, तो सबसे ज़्यादा यही है। और एक चीज़ मैं यहाँ पे बोलना चाहूँगा कि विचार हो सकता है सभी का अलग अलग हो, ठीक है, किसी का कोई और विचार और सुझाव होगा, किसी का कुछ और होगा, लेकिन विचार को विवाद में किसी भी हाल में आप लोग को जो है बदलने नहीं देना है। विचार अलग हो सकती है लेकिन विचार विवाद में बदले ऐसा आप लोग को ध्यान रखना है कि ऐसा किसी भी हाल में ना हो, विचार विवाद में नहीं बदलना चाहिए। अब हम लोग जो बात करने वाले हैं वो ये करने वाले हैं कि कल मीटिंग में कुछ ऐसा हो रहा था कि वो समस्तीपुर वाले हैं, वो पटना वाले हैं, वो डर रहे हैं, या फिर वो भागलपुर वाले हैं, उनको ऐसा हो रहा है वैसा हो रहा है। तो मैं आप लोग को ये बोलना चाहूँगा, ना आप पटना वाले हैं और ना हम समस्तीपुर वाले हैं, हम बेल्ट्रॉन डीओ वाले हैं, ठीक है। ना आप समस्तीपुर वाले हैं ना हम पटना वाले हैं, हम बेल्ट्रॉन डीओ पास आउट वाले हैं, ये समझना है, यानी कि बेल्ट्रॉन वाले हम हैं, ना आप पटना वाले ना समस्तीपुर वाले, हम लोग बेल्ट्रॉन वाले हैं। तो ये भावना लेकर चलना है, किसी भी जिला का हो, हम लोग बेल्ट्रॉन वाले हैं, एक समूह के हैं, तो ये सोचकर आप लोग को आगे पढ़ना है। तो ये चीज़ दिमाग में मत रखिएगा कि वो इस उस डिस्ट्रिक्ट से आए हैं, उस जिला से आए हैं, वो इस जिला से आए हैं, बेल्ट्रॉन वाले हैं, ये चल के आपको मानकर चलना है। दोस्तों एक चीज़ और था जो कुछ लोग कंफ्यूज थे कि पटना तो जाना है, पटना के चिड़ियाघर भी जाना है, लेकिन कहाँ जाना है, टिकट काउंटर के पास जाना है, गेट नंबर एक पे जाना है या गेट नंबर दो पे जाना है। तो आप लोग को बता देना चाहूँगा कि गेट नंबर एक पे आपको जाना है, एक के पास आपको लोग को है खड़ा हो जाना है आसपास में, ऐसा नहीं कि गेट एक सामने खड़ा हो जाइएगा, आसपास में आप लोग वहाँ पे गेट नंबर एक के पास रहिएगा। चौदह तारीख को नौ से लेकर साढ़े नौ बजे तक आप लोग को सभी को पहुंच जाना है। अब दोस्तों एक और बात है कि अपने जिला को लोग को हम लोग कैसे खोजेंगे, अपने जिला के जो भी स्टूडेंट है, बहुत सारे लोग नहीं खोज पा रहे हैं, तो उनको हम लोग कैसे खोजेंगे। तो मैं खोजने का तरीका आप लोग को बता दूंगा, आप वीडियो पर पूरा बने रहिएगा। मैं आपको लास्ट में बता दूंगा कि आप अपने जिला के लोगों को कैसे खोज पाइएगा, कैसे फाइंड कर पाइएगा टेलीग्राम ग्रुप में या फिर और भी मैं आपको बताने वाला हूँ, आप वीडियो पर बने रहिएगा। दोस्तों एक और चीज़ है कि ये आंदोलन कुछ लोग बोल रहे हैं, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं एक वीडियो और भी बनाया था जिसमें सारा कुछ बताया था, लेकिन लास्ट में मेरे मुंह से खुद ये आंदोलन निकल गया था। तो जो समझदार हैं वो समझ गए थे, लेकिन जो निगेटिव फैला रहे हैं बार बार वो इस टॉपिक इस पॉइंट को पकड़ लिए थे। मैं बोला था कि जो है आप लोग को इस आंदोलन में भाग लेना है, तो बहुत सारे लोग बोल देते कि ये आंदोलन करवाने के चक्कर में लगे हुए हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा फिर से, ये आंदोलन नहीं है, ये एक शांतिपूर्ण वार्तालाप है। किसके बीच? तो बेल्ट्रॉन डीओ सात हजार तीन सौ ग्यारह स्टूडेंट और बेल्ट्रॉन ऑफिस यानी कि एमडी सर हो या फिर जो भी सर हो, वो दोनों के बीच का एक वार्तालाप है, शांतिपूर्ण वार्तालाप है। ये कोई आंदोलन यहाँ पे नहीं होने वाला है, इस चीज़ को आप लोग समझ लीजिए। बहुत सारे लोग वहाँ जमीनी स्तर पर काम कर रहे हैं, ठीक है, सब कुछ मैनेज हो गया है। जो गलत करने की कोशिश करेंगे, थाना वाना में भी बात हो गया है, सब हो गया है, आप लोग को डरने की कोई भी जरूरत नहीं है। दोस्तों एक चीज़ और ये था कि पोस्टर लेकर आप लोग को जाना है या फिर नहीं जाना है, तो अभी पोस्टर पर जो है कुछ क्लियर नहीं हो पाया है। मैं आप लोग को यही बोलूँगा कि आप लोग को पोस्टर लेकर बिल्कुल भी नहीं जाना है।
मैं यहाँ पे कल भी सुझाव रखा था मीटिंग में कि ए फोर साइज का आप अलाउ कर दीजिए, ठीक है। तो आप लोग को जाना नहीं है, अगर ये बात अगर कंफर्म हो जाएगा तो ए फोर साइज का जिसमें आप प्रिंट करवाते हैं कोई भी चीज़, तो उसमें जो है आपको बोल्ड अक्षर में गाढ़ा करके जो है लिखा हुआ मिल जाएगा। उसको जो है आप बोल सकते हैं जेपीजी में बना के जो है ग्रुप में डाल दिया जाएगा, टेलीग्राम ग्रुप में, हर ग्रुप में पहुंच जाएगा वो। और उसके बाद एक किसी स्टूडेंट को पटना में ही वहीं पे हो जाएगा, नौ से साढ़े नौ बजे तक कैफे वगैरह खुल जाता है, एक पेज आपका प्रिंट करवा लेना है, दस रुपया लगेगा। उसके बाद जैसे कि मान लेते हैं तीन सौ लोग पहुंचे हैं या पाँच सौ लोग पहुंचे हैं, तो पाँच सौ का आप बोल सकते हैं दो सौ जो है उसको जो है वो करवा लेना, फोटो कॉपी करवा लेना, एक पेज प्रिंट हो जाएगा, दस रुपया लेगा। बाकी एक सौ पीस अगर हम लोग ये करवा लेते हैं फोटो कॉपी तो आराम से हो जाएगा ए फोर साइज में। इसलिए आप लोग को इसमें दिमाग नहीं लगाना है, आप लोगों को कोई भी पोस्टर लेके घर से नहीं जाना है। पोस्टर का अगर कंफर्म हो जाएगा तो आपको जो है पोस्टर मिल जाएगा ए फोर साइज में एक पेपर में सिंपल सा, और वो कैसे मिलेगा आप लोग को वो हम लोग की जिम्मेदारी है, वो आप लोग तक पहुंचा दिया जाएगा, आप लोग टेंशन मत लीजिएगा, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं केवाईसी से संबंधित कुछ स्टूडेंट का केवाईसी अभी तक नहीं हो पाया है या फिर रिजेक्ट हो गया है, वो भी स्टूडेंट पहुंचना चाहते हैं, लेकिन उनका कहना ये है कि अगर आप लोग मेरे सवाल को रखिएगा तभी हम लोग जा पाएंगे, नहीं तो हम लोग नहीं जाएंगे। तो उनको यही कहना चाहेंगे कि आप लोग बिल्कुल पहुंचिए, आप लोग का भी सवाल जो है लिया जाएगा, ठीक है। अब आप लोग ये बोलिएगा कि मेरे पिता के नाम के आगे श्री था और रजिस्ट्रेशन में श्री हम नहीं डाले थे, या फिर जो है एक छोटा छोटा अगर प्रश्न आप एक ही चीज़ को बार बार अगर तोड़ तोड़ कर पूछिएगा तो जितना स्टूडेंट हो जाएगा और उतना प्रश्न हो जाएगा। तो आपका यही बोलना चाहूँगा आपको कि आपका इस तरह का प्रश्न नहीं पूछा जाएगा। केवाईसी से संबंधित जो सूचना है, जो इंपॉर्टेंट सब बात है, वो वहाँ पे किया जाएगा। बाकी आपके लिए मेरा एक सुझाव ये रहेगा कि आप लोगों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। ऐसा नहीं है कि ये सभी लोग जो है दिन भर बेल्ट्रॉन ऑफिस चेक कर रखेंगे। आप जाइए, आपका सवाल लिया जाएगा। अगर आपका सवाल कुछ अलग ढंग का होता है और अगर नहीं लिया जाता है, रिसीव नहीं करते हैं जो लोग यहाँ पे इतने लोग जाएंगे, तो वो लोग कितना देर वहाँ पे बेल्ट्रॉन ऑफिस में रहेंगे? ज़्यादा से ज़्यादा एक घंटा डेढ़ घंटा तक, उससे ज़्यादा तो वार्तालाप होगा नहीं, बीस मिनट का वार्तालाप होगा। उसके बाद आप पर्सनल जाके सर से मिल लीजिएगा, वहाँ पे हेल्पलाइन जो भी है वहाँ पे आप जाइएगा, बोलिएगा कि ऐसा ऐसा मेरा प्रॉब्लम है, मेरा रिजेक्ट का मैसेज आ गया है, ओपन नहीं हो रहा है, या फिर मेरा अभी तक नाम सुधार नहीं हुआ है। आप पर्सनल भी जाके मिल सकते हैं। आप जो जाइएगा अकेले तो जाइएगा नहीं, आपके साथ दो तीन दोस्त तो रहेगा ही, तो ये भी आप लोगों का क्लियर हो जाएगा। आप लोग को जाना सभी को, आपका प्रश्न उठाया जाएगा, अगर नहीं उठाया जाता है तो आप अकेले भी मिल सकते हैं। उसका दोस्तों केवाईसी वाला खत्म हो गया है, लीड करने वाला भी खत्म हो गया, अब बच गया है सिर्फ यही कि अपने जिला के लोगों को हम लोग कैसे फाइंड करेंगे, कैसे खोजेंगे। तो दोस्तों ये भी मैं आप लोग को बता दूंगा। दोस्तों हम लोग अपने फ़ोन के स्क्रीन पर चलते हैं ताकि आप लोग को बता सकें कि अपने जिला के लोगों को हम लोग कैसे खोज पाएंगे। टेलीग्राम ग्रुप को हम लोग ओपन करेंगे और आपको बताएंगे। उससे पहले दोस्तों एक बार मैं आपको फिर से बोल देना चाहता हूं कि आप लोग का जो है विचार अलग हो सकता है, विचार को आप लोग विवाद में बदलने बिल्कुल मत दीजिएगा। सभी लोगों का सवाल है, सभी स्टूडेंट का सवाल है। साथ ही साथ जो लीड करने वाले हैं उनको हमेशा जो है गंभीर रहना है, उनको सबसे रिक्वेस्ट कर करके ही काम करवाना है, मतलब कि आगे बढ़ना है। किसी को आप डांट के, धपट के या फिर आंख दिखा के आप काम करवाने का, आगे बढ़ने का कोशिश मत कीजिएगा। सभी को जो है मिला के चलिएगा, आप लोग का हंड्रेड परसेंट ये सक्सेसफुल होगा। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, यहाँ पे कोई भी जो आंदोलन नहीं है, ये एक शांतिपूर्ण वार्तालाप है जो उम्मीद है कि बहुत हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल रहने वाला है। आप लोग सिर्फ सपोर्ट कीजिए। चौदह तारीख को पटना के चिड़ियाघर के पास नौ से साढ़े नौ बजे गेट नंबर एक के पास आप लोग को पहुंच जाना है और चौदह तारीख कल ही है, आज तेरह तारीख है। तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको सारी बात समझ में आ गई हो। तो चलिए दोस्तों अब हम लोग चलते हैं अपने फोन के स्क्रीन में और उसके बाद आप लोग को दिखाते हैं कि कैसे आप अपने जिला के लोगों को खोज पाइएगा, अपने जिला के लोगों से कैसे जुड़ पाइएगा। तो चलिए दोस्तों हम लोग अपने फोन के स्क्रीन पर चलते हैं। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं मैं अपने फ़ोन के स्क्रीन पर आ गया हूं और दोस्तों सिंपल से आपको टेलीग्राम वाले आइकॉन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक कीजिएगा आप देख सकते हैं आपका टेलीग्राम ओपन हो गया है और जितने भी लोगों से आप अभी तक बात किए हैं या फिर आप जितने लोगों के ग्रुप में जुड़े हुए हैं वो आपको यहाँ पे सब जो है दिख जाएगा। तो दोस्तों हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, हेल्पिंग गौरव बेल्ट्रॉन एक ग्रुप है, हम लोग यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। दोस्तों मैं आपको एक चीज़ बता देना चाहूँगा कि अगर आप चैनल पर खोजने का कोशिश कीजिएगा तो नहीं मिलेगा। क्यों नहीं मिलेगा? क्योंकि चैनल पे आपको जो है मेंबर्स वहाँ पे दिखेगा ही नहीं। अब हम लोग पहचानेंगे कैसे कि कौन चैनल है और कौन जो है ग्रुप है। तो ये चीज़ आप याद रखिएगा कि अगर यहाँ पे सब्सक्राइबर्स लिखा होगा तो सब्सक्राइबर्स का मतलब ये है कि ये एक चैनल है, और अगर यहाँ पे मेंबर्स लिखा होगा इसका मतलब कि वो एक ग्रुप है। और आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है मेंबर्स लिखा है, इसका मतलब ये एक ग्रुप है। तो हम लोग सिंपल सा जो है टॉप पर ही क्लिक कर लेंगे। जैसे क्लिक करेंगे आपको इस तरह का इंटरफेस दिखेगा, आपको स्क्रॉल करते हुए नीचे आना है और जैसे आप नीचे आइएगा आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको सर्च का आइकॉन जो है दिख जाएगा। सिंपल सा आपको जो है यहाँ क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है कि जिस डिस्ट्रिक्ट से आप बिलोंग करते हैं, आपको अपना डिस्ट्रिक्ट का चाहिए मेंबर, तो आप अपना डिस्ट्रिक्ट का यहाँ पे जो है आपको लिखना है, आपको मिल जाएगा। दोस्तों यही एक बेल्ट्रॉन के जो भी स्टूडेंट किए हैं सभी लोग मिलकर किए हैं, बहुत अच्छा किए हैं कि सभी अपने नाम के पीछे जो है अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख दिए हैं, जिससे खोजने में बहुत ही आसानी होता है। बाकी आप सबको नहीं खोज पाइएगा, सिर्फ बेल्ट्रॉन वाले ये करके रखे हुए हैं, अपने नाम के पीछे जो है अपना डिस्ट्रिक्ट जोड़ दिए हैं। अब देखिए मुझे पटना के लोगों को खोजना है तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपल सा यहाँ पे जो है पटना लिखेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे हम लोग जो है पटना लिखते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं पी ए टी जैसे हम लोग लिखे, आप देख सकते हैं पटना के बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे दिख चुके हैं। अब हमको जिनसे भी बात करना हम आराम से कर सकते हैं। कैसे, मान लेते हैं देख सकते हैं अमरजीत जी जो है पटना के हैं, हमको इनसे बात करना है तो सिंपल सा हम लोग इन पर क्लिक कर देंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखेगा। आप यहाँ पे जो है सिंपल सा जो है क्लिक कर दीजिएगा मैसेज वाले पे, आप देख लीजिए यहाँ मैसेज वाले पे, तो हम लोग मैसेज पर क्लिक कर देंगे। जैसे क्लिक करेंगे आप देख सकते हैं इनसे हम लोग पूछ लेंगे कि जैसे ये पटना के हम लोग पूछेंगे पटना से आप कहाँ बिलोंग करते हैं, हमको आपसे मिलना है, हमको चौदह तारीख को हम जा रहे हैं, कहाँ पे अभी तक आप पहुँचे, तो बात कर लेंगे हम लोग। अगर मान लेते हैं कोई और डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग आप लोग करते हैं तो चलिए हम लोग फिर से यहाँ पे जाएंगे। यहाँ पे जाने के बाद टॉप पर हम लोग फिर से क्लिक कर लेंगे। उसके बाद हम लोग नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे सर्च का ऑप्शन आपको दिख जाएगा, यहाँ पे हम लोग आ जाएंगे और मान लेते हैं औरंगाबाद से आप बिलोंग करते हैं तो ए यू हम लोग जैसे लिखे आप देख सकते हैं यहाँ पे औरंगाबाद के इतने सारे स्टूडेंट हैं मिल गए हैं, ठीक है।
इतने सारे लोग औरंगाबाद के हैं। अब जिनसे आपको बात करना है सिंपल से आप बात कर सकते हैं। मान लेते हैं मनीष कुमार जी से बात करना है, यहाँ पे हम लोग क्लिक कर दिए इनके उस पर, आप देख सकते हैं यहाँ पे आपको दिखेगा मैसेज का ऑप्शन, यहाँ पे हम लोग क्लिक कर लेंगे और उसके बाद उनको लिख देंगे कि औरंगाबाद से हम भी बिलोंग करते हैं, हम रेलवे स्टेशन आ गए हैं, आप भी रेलवे स्टेशन आ जाइए। तो देख सकते हैं आप बहुत ही ईजी तरीके से आप अपने जो है जिला के लोगों से मिल सकते हैं बेल्ट्रॉन पास आउट कैंडिडेट से।
तो दोस्तों आशा करते हैं कि आपको सारी जानकारी मिल गई हो, आप अपने जिला के लोगों को कैसे खोज पाइएगा। साथ ही साथ दोस्तों आपको कहाँ पे जाना है, तो पटना जाना है आपको चिड़ियाघर गेट नंबर एक के पास नौ से साढ़े नौ बजे पहुंच जाना है, चौदह तारीख आज है तेरह तारीख यानी कि कल के दिन। और दोस्तों जो लीड करने वाले हैं उनको ज़्यादा ही जो है कुछ मतलब बोल सकते हैं गंभीर रहने की ज़रूरत है। और बाकी आपको सारी जानकारी इस वीडियो के माध्यम से मिल गई हो। तो दोस्तों आशा करते हैं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल हुई हो। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। और जाते जाते एक बार फिर से मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर विजिट किए हैं तो अभी आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बगल के बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें। और साथ ही साथ दोस्तों आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप में जरूर जुड़ जाइएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर से आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।